सीरियल कसम तेरे प्यारकी में हाई वोल्टेज ड्रामा होने वाला है वेल हमने आपको बताया था कि तनुजा की प्लास्टिक सजरी के बाद वो तनु की तरह दिखने लगी है और तनुजा को कुछ समझ नहीं आ रहा है उसका मानना है कि तनु की शकल पाने के पीछे जरूर कोई न कोई रास छुपा है जिसका कनेक्शन रिशी के साथ है अब कमिंग एपिसोड में तनुजा को सांडी के घर से निकाला जाएगा जिसके बाद तनुजा को लगने लगेगा कि उसके नई चेहरे की वज़े से उसके साथ सब कुछ बुरा हो रहा है इसलिए वो अपने नए चेहरे को खराब करने की कोशिश करेगी तो क्या सही वक्त पर रिशी आकर तनुजा को अपनी शकल बर्बाद करने से रोप पाएगा ये जानने के लिए देखते रहे हमारा चानल